मध्य प्रदेश PSC 2019 प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा निरस्त, हाईकोर्ट ने जारी किया आदेश। mppsc परीक्षा 2019 के परिणाम विवादित नियमों के तहत जारी किए गए थे। हाईकोर्ट में PSC और सरकार के इस फैसले को चुनौती दी गई थी। इस मामले में काफी लंबे समय से सुनवाई चल रही है और आज इस पर फैसला आ गया है, जिसके तहत परीक्षा का रिजल्ट कैंसिल कर दिया गया है। NTV Time न्यूज के लिए दीपक तिवारी की रिपोर्ट।
ट्वेंटी जो है उस रूल रूल फोर वन डी जो रूल को अल्ट्रा वायरस डिक्लेयर किया that it is hit by article 14 and 19 one G of the constitution of India एवं इसी तरह अब mppsc को पूरे
हाई कोर्ट में एक mppsc को लेकर एक निर्णय हुआ है, क्या निर्णय हुआ है?
देखिए, ये बहुत महत्वपूर्ण निर्णय है जिसमें हाईकोर्ट ने कहा है कि जो रूल्स 2020 के थे उनके बेसिस पे 2019 के एग्जाम्स के जो प्रीलिम्स और मेंस के रिजल्ट हैं वो डिक्लेयर नहीं किए जा सकते थे, बल्कि 2015 के रूल्स के बेसिस पे रिजल्ट्स को डिक्लेयर करना था। तो the honourable high court has declared that rule 20 जो है उस रूल रूल फोर वन डी जो रूल को अल्ट्रा वायरस डिक्लेयर किया that it is hit by article 14 and 19 one G of the constitution of India एवं इसी तरह अब mppsc को पूरे रिवाइज लिस्ट निकालनी पड़ेगी। और ये अपने आप में एक बहुत महत्वपूर्ण चीज है कि 2015 के रूल्स जब लाए गए थे, 2019 में एग्जाम हुआ था, तो 2019 में जब आपने डिक्लेयर किया था कि ये 2015 के रूल्स हो, तो आप उसको कैसे 2020 के रूल्स को अप्लाई कर सकते हो? That is a basic question in this case. और इसलिए सारी याचिकाएं आर्गुमेंट के बाद रिजर्व थी जजमेंट, और आज जजमेंट आया है जो एक ऐतिहासिक फैसला है। mppsc के खिलाफ ये फैसला एक आया है जो अपने आप में मील का पत्थर साबित होगा आगे चल के।
कितनी याचिकाएं लगी थी इसमें टोटल?
ये लगभग 55 याचिकाएं थी और I argued the matter and मैंने 2021 का एक जजमेंट दिखाया था सौरभ यादव का, जिससे पूरी तरह ये मामला कवर्ड हो रहा था, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला था कि जो मेरिटोरियस छात्र हैं S C S T O B C category के और जिनके मार्क्स जनरल कैटेगरी से ज्यादा हैं, तो डेफिनेटली वो जनरल कैटेगरी के कोटे में जाएंगे, जंप हो जाएंगे। तो उनकी जब सीट खाली होती है तो वो सीट S C S T O B C को ही दी जाएगी। पर अनफॉर्चुनेटली 2020 का जो रूल बनाया गया था वो इसके बिल्कुल विपरीत था, जबकि 2015 का जो रूल था वो पूरी तरह सही था। तो इसलिए कोर्ट ने 2015 के।